हेलो दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है जीवन, आप लोग देख रहे हैं गोट फार्मिंग के चैनल। दोस्तों आज मैं आपको बहुत ही बेहतरीन केस दिखाने वाला हूं जिसके अंदर हमने किया है बकरी का डिस्टोकिया। आज का हमारा जो है डिस्टोकिया का दूसरा केस, तीसरा केस जो है यहाँ पे बन के निकलता है। तो यहाँ पे जो है एक बकरी है जो कि बच्चा देने की कोशिश कर रही है। काफ़ी टाइम बीत चुका है जो कि बकरी का बच्चा जो है आसानी से बाहर निकल जाता है, लेकिन निकल नहीं रहा है। यहाँ पे जो है किस तरीके से काम किया गया, किस चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमने काम किया था। इमरजेंसी में इस तरीके से काम फार्म पे जो है सारे कुछ किए जाते हैं। तो यहाँ पे जो है 3 लोग हैं जो कि इस तरीके से काम कर रहे हैं। मेरे साथ जो है और भी 2 सहयोगी यहाँ पे मौजूद है। और जब भी हम किसी केस को देखते हैं तो वहाँ पे जो है आपको हमेशा 1 से 2 लोगों की जो है नीड हमेशा होती है। तो यहाँ पे देखने वाली बात है कि बकरी बच पाती है या नहीं बच पाती है, या बकरी का बच्चा निकल पाता है नहीं निकल पाता है, सारी कुछ जानकारी आपको इस वाले वीडियो में मैं दूंगा। उससे पहले दोस्तों मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करिए। देखिएगा दोस्तों ये वही गॉट है जो कि फर्स्ट टाइमर गॉट है और ये जो है बहने की कोशिश कर रही है और अपने से जो है जोर काफ़ी टाइम से लगा रही है, लेकिन ना ही इसका जो है बच्चे का कोई पैर बाहर है, ना ही बच्चे का मुंडी बाहर है, ना ही कुछ भी नहीं आया हुआ है इसका। और देखिएगा दोस्तों ये जो है काफ़ी टाइम से, ये मान लीजिएगा 2 घंटे से जो है गोट परेशान है। और यहाँ पे जो है थोड़ा थोड़ा जो है पानी गोट इस तरीके से गिरा रही है। ये जो है अपने से जोर भी लगा रही थी। तो फिर दोस्तों हमने यहाँ पे स्टार्टिंग में बकरी को जो है कुछ लिक्विड पिला रहे हैं यहाँ पे। तो ये क्या चीज़ है, तो यहाँ पे जो है हमने देसी तरीका थोड़ा सा अपना लिया है। यहाँ पे हमने दोस्तों इसको यूज किया है 10 ग्राम धनिया पाउडर, जो कि धनिया को हमने पीस के बनाया हुआ है। इस तरीके से आपको बॉटल में जो है दिख रहा है। साथ ही साथ हमने अजवाइन लिया है 1 चम्मच, साथ ही साथ हमने गुड़ का यूज किया है 15 ग्राम। तो इस तरीके से आपको जो है पूरी जो मिश्रण बनता है तो आपको सभी का सभी जो है मिश्रण एक अच्छे से बारीक करके जो है उसका लिक्विड घोल बनाना है। 60 से 70 ml water में जो है आपको गुनगुने पानी में इसको रख के इस तरीके से बाटल से जो है पिलाया जाता है। तो इसको जो है हमने डिस्टोकिया करने से पहले इसको 20 मिनट पहले जो है इस तरीके से इसको मुंह में डाल के इसके पिलाया गया था। तो ये सारा का सारा जो है लिक्विड हमने इसको पिलाना है। बाकी लिक्विड जो है किस तरीके से बनाना होता है तो उसका वीडियो आपको जो है अलग से देखने को मिल जाएगा। सारी चीज़ें मैंने दिखाई है उसमें कि किस तरीके से आपको कौन सा कितना ग्राम क्या लेना है।
जैसे मैंने वीडियो में बताया वैसा ही वीडियो आपको अन्य वीडियो नेक्स्ट आपको देखने को मिल जाएगा। तो वीडियो थोड़ा सा लंबा भी हो सकता है, तो आपको जो वीडियो को लास्ट तक वॉच करना है तो जो है आपको प्रॉपर जानकारी मिल पाएगी। तो इस तरीके से जो है बकरी जो है अपने से थोड़ा सा जोर लगा रही थी, लेकिन इससे क्या होता है, इस लिक्विड को पिलाने के बाद जो है बकरी और भी जो है ज़्यादा जो है गर्मी इसके अंदर भर जाती है और बकरी जो है थोड़ा सा जोर मारना और भी स्टार्ट कर देती है। तो यहाँ पे जो है बकरी ने जो है अडर भी बना लिया है। इसके जो है सारे के सारे जो है लक्षण शो हो रहे थे, जहाँ से बकरी बच्चा देने वाली होती है। इसके जो है सारे के सारे जो है दिन भर चुके हैं बिल्कुल। और यहाँ से जो है बकरी और ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा परेशान होने लगी। तो यहाँ से हमने डिसाइड किया कि जो है अब इस बकरी का जो है हमें करना पड़ेगा डिस्टोकिया, क्योंकि बच्चा अगर बाहर नहीं निकालेंगे हम तो बकरी जो है इस तरीके से चिल्ला चिल्ला के जो है अपना दम तोड़ देगी और बच्चा जो है बाहर नहीं निकल पाता है। कई बार क्या होता है, बच्चा जो है उसके जो पैर है वो कई बार अटके होते हैं, अंदर की ओर मुड़े होते हैं, तो घूम जाता है कई बार बच्चा, तो उसको जो है निकालना कई बार ज़रूरी होता है। तो आपने जैसे कि वीडियो में देखा कि बकरी जो है थोड़ा थोड़ा जो है लिक्विड अपना जो है गिरा रही है, बस बच्चा ये दे नहीं पा रही, समस्या यही है। तो यहीं से दोस्तों हमने डिसाइड करा है कि इसका जो है हम लोग करेंगे डिस्टोकिया। देखिएगा दोस्तों लिक्विड जो है इस तरीके से इसने डाला हुआ है, 2 2.5 3 घंटे इसको हो चुके हैं जो कि ये परेशान है इस तरीके से। फाइनली दोस्तों हम लोगों ने जो है यहाँ पे जो डिसीजन लिया था डिस्टोकिया करने का, तो इस तरीके से जो है हाथ डाल के जो है बकरी के बच्चे के जो पैर है वो अंदर की ओर जो है मुड़े हुए थे, तो हमने जो है इसको ज़बरदस्ती बच्चे को निकालना पड़ रहा है, क्योंकि जो है बकरी अपने से जो है बच्चे नहीं दे रही है, क्योंकि इसके जो है पैर वगैरह जो भी है अंदर से मुड़े हुए थे दोनों के दोनों। तो सबसे पहले जो है हमने इसके पैर को निकाला, तो पैर को जो है थोड़ा थोड़ा करके इस तरीके से निकाला। बाकी जो इसका सर है दोस्तों बच्चे का वो अंदर की तरह जो है घुसा हुआ है। इसको भी जो है हमने सर को जो है ठीक से अच्छे से जो है सीधा कर लेना है और पैर की तरफ जो है हमें इसको खींचना ज़रूरी होता है। तो इस तरीके से जो है हमने धीरे धीरे करके जो है इसको खींचना ज़रूरी होता है। तो यहाँ पे जो है हमें थोड़ी सी मैन पावर की जो है ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पे जो है आपको बहुत ही सावधानी से जो है काम करना पड़ता है। काम में आपने जो है थोड़ी सी मिस्टेक वगैरह अगर कर दी तो बच्चा जो है डेड कर जाता है। तो यहाँ पे जो है बड़ी सावधानी से काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने के बाद जो है दोस्तों हमने बच्चा जो है निकालने में हम लोग जो है सक्सेसफुल हो गए। तो यहाँ पे जो है हमने इस तरीके से बच्चे को जो है आसानी से बिल्कुल यूनिक तरीके से बच्चे को 3 लोगों ने जो है खींच के जो है निकाल दिया है। गॉट का बच्चा जो देख सकते हैं आप, जितनी गॉट है उससे अधिक जो है उसने बच्चा दे दिया है। कहने का मतलब जो है बच्चा थोड़ा सा और साइज था और इसके जो है पैर भी जो है अंदर की ओर मुड़े हुए थे। तो इस तरीके से जो है दोस्तों हमने बकरी का जो है डिस्टोकिया यहाँ पे इस तरीके से कर दिया है। बकरी की जो बच्चे का जो नील होता है वो माँ से जुड़ा होता है, तो आपने वो भी देख लिया कि किस तरीके से जो है टूट गया बकरी जब खड़ी हो गई। तो इस तरीके से देखिएगा दोस्तों, ये बच्चा जो है बिल्कुल जिंदा है। यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि ये जिंदा है, थोड़ा सा खांस रहा है। तो जब इसको निकाला गया था तो थैली वगैरह जो है अंदर ही फूट गई थी। तो इस तरीके से ये बच्चा निकला है दोस्तों। तो इसका जो है डिस्टोकिया भी हो गया है, बिल्कुल प्यारा प्यारा सा बच्चा है, नन्हा सा है। तो ये अच्छा खासा इसका जो है वेट गेन भी अच्छा खासा है। तो इस तरीके से जो है दोस्तों हमने बकरी का जो है डिस्टोकिया कर दिया है। ऐसे कंडीशन में जो है दोस्तों हमने पहले से ही जो है गुड़ और अजवाइन और धनिया पाउडर इसको पिलाया था, उससे जो है थोड़ा सा प्रेशर क्रिएट हो जाता है और बच्चा जो है बकरी जोर लगाती है। और यहाँ पे जो है हमने उसी का फ़ायदा उठा के जो है बच्चे को आसानी से काफ़ी ज़्यादा मेहनत करके जो है निकाल दिया है। तो इस तरीके से जो है दोस्तों बकरी के बच्चे का डिस्टोकिया जो है आपको देखने को मिल गया। अगर आपको जानकारी हमारी पसंद आती है तो आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ दोस्तों मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। देखिएगा दोस्तों बकरी मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।